हेलो काईज मैं आपका दोस्त और होस्ट मोवेव आपका अपने मोवेव इटूप चैनल पर सुवागत करता हूँ आज मैं जब को मुवी दिखाने वाला हूँ उस मुवी का नाम वेंपायर चर्नल्स है ये मुवी सब इसपीसिस मुवी सीरिस की चोती कड़ी है ये इस सीरिस की स्पीनोप मुवी है इसमें कुछ नए चरेक्टर्स इंट्रोडूस कराए गए है जो इस मुवी सीरिस की पांचवी मुवी में अहम किरदार निभाएंगे इस सीरिस की स्टार्टिंग की तीनों मुवी को मैंने एक्स्प्लेन किया है इनके लिंक या फिर प्लेलिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगी तो मूवी की सुरुवात रेबेका से होती है जो खुद में एंजोई कर रही है तबी उसकी नजर एक वेंपायर पर जाती है वेंपायर को देखकर भागने लगती है वेंपायर उसके पीछे आता है वेंपायर रेबेका को पकड़ लेता है वो उसका खुन पीता है तबी वहाँ पर जोचरी आकर उस वेंपायर की गरदन को उसकी धड़ से अलग कर देता है जोचरी जाकता है ये सीन जोचरी का सपना होता है यहाँ पर जूचरी अपने बारे में बताता है वो कहता है फ्रेवे का मेरी मासुका थी मैं अपनी मासुका को वेंपायर अटेक से बचा नहीं पाता हूँ जबकि मैं खूद एक वेंपायर हूँ उस रात के बाद मुझे ना तो सांती मिली है और ना ही आराम ना जाने मैंने कितने देशों का ब्रह्मन किया अंगीनत वेंपायर सोको मारा फिर भी मैं अंदर से दुखी हूँ मेरी आत्मा जल रही है अब मैं पूरी उरोप में आया हूँ संगित प्रेमी वेंपायर येस को मारने हमें यहाँ पर यह नहीं बताया जाता है कि जोचरी वेंपायर सोको क्यों मार रहा है उसका उद्देश से क्या है हमें सोपिया दिखाई जाती है जो एक पियानो कलाकार है उससे कुछ दूरी पर वेंपायर येस दिखाया जाता है जिसकी नजर सोपिया पर है हमें पियानो कॉंसर्ट दिखाया जाता है जहां पर सोपिया अपना पियानो म्यूजिक लोगों को सुना रही है वहाँ पर जोचरी भी मौजुद होता है संगित उसे थोड़ी सांती देता है उसे येस के आने की भनक लग जाती है वो येस को देखता है येस सोपिया को देख रहा है तभी येस जोचरी को देखता है जोचरी यहाँ पर खुद करता है कि येस मुझसे कहीं ताकतवर है उसने मुझे मजबूर किया कि मैं अपनी आखे उससे दूर अटाऊँ कॉन शर्ट खतम होता है येस सोपिया का वेट कर रहा होता है तबी सोपिया बहार आती है येस सोपिया से बात करता है वो उसे एक रोज देता है और उसके संगित की तारिफ करता है येस उस अपना काट देता है और कहता है कि आप इस जगह पर पियानों बजाने आ सकते हो सोफिया करती हैं जरूर पर कुछ दिनों बाद येस करता है कोई बात नहीं जोचरी इन दोनों की पूरी बात्चित को दूर से देखता है और सुनता है येस वहाँ से चला जाता है सोफिया भी अपने दोस्तों के साथ वहाँ से चली जाती है सोफिया और उसके दोस्त, एक दूसरे को गुड नाइट बोल कर अलग-अलग ड्राइक्षन में चले जाते हैं, आब सोफिया अकेली है, यस उसके पीछे है, यस के पीछे जोचिरी है, सोफिया को फिल होता है कि उसके पीछे कोई है, वो मूड कर देखती है, उसे सामने यस म गुम कर और तेजी से परचाई बन कर वहाँ से चला जाता है जोचरी का वार खाली चला जाता है सोफिया अपने घर की तरफ आ रही है उसे सामने यस मिलता है उसे देख कर तर जाती है तब हिवाँ पर जोचरी आता है येस जोचरी को देखकर वहाँ से चला जाता है खेर सोफिया और जोचरी आपस में कुछ बाते करते है सोफिया उसे मदद के लिए धन्यवाद भी देती है जोचरी सोफिया से कहता है क्या मैं आपका अपके घर तक छोड़ दूँ सोफिया कहती है क्यों नहीं Yes अपनी मांद में आता है एक तरह का कलब है जहाँ पर इनसान भी आते है Yes ने इस कलब के ओनर एंटोनियो से एक डिल की है जिसके अतहत Yes ने एंटोनियो को अपनी तरह एक विंपायर बना दिया है क्योंकि एंटोनियो आमर होना चाहता था और बदले में इनटोनियो ने Yes को इस कलब में सिदार बना दिया और Yes ने इसी कलब को अपनी मांद यानि की घर बना लिया हमें आईरिस भी दिखाई जाती है जो कलब की एक तरह से मेनेजर है वो भी इनसान है और उसकी भी कलब में सिदार ही है क्योंकि इस पूरे सहर में और इस कलब में सबसे ताकतवर कोई है तो वो Yes है इसलिए आईरिस ने Yes की अधिनता स्युकार की है Yes यहाँ पर आकेला नहीं रहता है उसके साथ कैडरस, दिमित्री और एंटोनियो भी रहते हैं यह सब इस को दिनता स्युकार की है जोचरी सोफिया को उसके घर तक छोड़ने आता है सोफिया घर के अंदर जाने लगती है जोचरी उसे देख रहा है Yes एक ओल्ड लेडी के पास आता है यह ओल्ड लेडी फ्यूचर बताती है और इसने Yes को जोचरी के आने की पूर्व सुचना दी थी वो कहती है उसके हातों में लेड्रेस की बलेड है जो किसी भी वेमपायर को नश्ट कर सकती है तुमें उससे थोड़ा साओधान रहना होगा सीन कलब के गेट से पराता है जो आटोमेटिक तरीके से बंद हो जाते है हमें Yes और आईरिस दिखाये जाते है यह दोनों वेमपायर से की मांद में आते है यहाँ पर आप देख पाओगे कि अलग-अलग वेमपायर से की अलग-अलग मांदे हैं Yes अपनी मांद में आता है एक तरह का रूम होता है जहाँ पर सुरज की रूशनी कहीं से भी नहीं आ सकती आइरिस का काम होता है कि सबी मांदों को अच्छे से बाहर की ओर से लोग करना और दिन मुनकी सुरुच्छा का ख्याल रखना येस अपनी मांद में आकर दो लड़कियों के साथ रूमान से करता है मैंने तिसरी मूवी में बताया था कि वेंपायर से अपना प्यार किस तरीके से जताते हैं अगर ये मूवी देखनी है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगी ये जो दो लड़किया है ये वेंपायर से तो है पर एकदम फ्रेज वेंपायर से जो यूमन से अभी अभी वेंपायर बनी है जिनका खुन भी ताजा होता है जिसे यस पी रहा है सुभा के सिन में सोफिया दिखाए जाती है जो कहीं जा रही है तब उसके पास एक कार आकर रुकती है उस कार से आईरिस बहार आती है जो सोफिया के पास आती है आईरिस सोफिया को अपने कलब में पियानो म्यूजिक बजाने के लिए बुलाती है वो करती है नाइट में हमारे मास्टर ने जो आपसे भीव किया उसके लिए हमारे मास्टर ने आपसे मापी मागी है वो आपके सं मुजियम में अपना पियानो संगित बजाने आ सकते हो। इसके लिए आपको एक हजार डोलर दिये जाएंगे। सोफिया करती है ठीक है। बिल्कुल मैं आज रात आऊंगी। आईरिसे सुनकर अपनी कार से वहाँ से चली जाती है। रात होचुकी है यस निन्ट से जाकता है। सुफिया अपने घर से बाहर मुजियम कलब में जाने के लिए निकलती है। उसे सामने जोचरी मिलता है। वो पुछता है आप कहीं जा रहे हूँ। सोफिया जवाब देती हैं कि हां मैं कलब म्यूजियम में पियानो संगित बजाने जा रही हूँ और तुम्हें पता है कि कलब उसी का है जिसने कल रात मेरा पीचा किया था वो मुझे पियानो संगित बजाने का 1000 डोलर देने वाले हैं तबी वहाँ पर कार से आईरिस उसे लेने आ जाती है, जोचरी सोफिया को रुपने की कोशिस करता है, पर सोफिया उसकी एक बात भी नहीं सुनती, और कार में बेट कर वहाँ से चले जाती है, इस मुवी के फर्स्ट पार्ट में मैंने कहा था, और अभी भी कर रहा हूं कि लड़किया किसी की नहीं सुनती, जोचरी भी कार के पीछे आता है, आईरिस कार से सोफिया को लेकर कलब म्यूजियम में आती है, जोचरी भी परच्छाई से वहाँ पर आ जाता है, और सोफिया और आईरिस को देखने लगता है, जोचरी यहां से सोफिया के लिए कुछ नहीं कर सकता अब उसने सोफिया को उसकी किसमत के भरो से छोड़ दिया आईरिस सोफिया को लेकर पियानों के पास आती है आईरिस उसे पियानों बजाने को कहती है सोफिया पियानों बजाने लगती है आईरिस वहाँ से चली जाती है, सोपिया पियानो बजा रही है, तभी वो देखती है कि उसके सामने यस समय सभी वेंपायर्स बेट कर उसका संगीत सुन रहे है, सोपिया पियानो बजा रही है, तभी अचानक से उसके पास यस आता है, उसे नुकिले दातों से काट लेता है, और ये देखकर बाकी की वेंपायर्स तालिया बजाने लगते हैं ये सोपियाक उटाकर अपनी मांद में लाता है कलब के गेट्स बंद होते है जोचरी कहता है मैंने उसका सूर उदे होने तक इंतजार किया पर वो नहीं आई अब उसे कैसा भाग्य मिलेगा जिसमें दूख और दर्द के अलावा कुछ नसीब नहीं होगा यहीं पर जोचरी वेंपायर्स का सिकार क्यों करता है वो उसका कारण भी बताता है वो कहता है जिसके कारण मुझे निर्दोशों का खुल पिना पड़ता है जिनोंने मुझे से सूरज की गर्मी छिन लि मैं उन सभी वेंपायर्स को और उनकी पूरी वन्सावली को नस्ट कर दूँगा जो चरी कैसा वेंपायर है जिसका दिल इंसानों की तरह है उसके दिल में इंसानों जीसी भावनाय है उसे सबसे बुरह इस बात का लगता है कि उसे निर्दूसों का खुन पीना पड़ता है सुबह होती है, फिर रात होती है, सोफिया जाकती है उसके पास में ही यस सोया हुआ है, जो कि बहुती क्रीपी दिखता है येस भी जाकता है सोपिया यहाँ पर आपको उस मदद मांगती है चिलाती है रोती है गिलगिलाती है पर येस उसके प्रतिक कोई सानुभूती नहीं रखता है वो सोपिया को अपनी दासी बनाना चाहता है वो उसका खुन पीता है अब यहाँ पर सोपिया के पास दो पायर से की तरह वो भी यस की अधिनता शिवकार कर ले और दूसरा की यस उसका सारा खुण पी कर उसे मार दे हम आगे देखेंगे कि सोफिया कौन सा विकल्प चुनती है यस अपनी मान से पहार आता है उसे सामने केडरस मिलती है केडरस और यस यह दोनों सिकार करने के लिए कलब से बाहर आते हैं यहाँ पर केडरस को सिकार करना है उसे अपना सिकार मिल जाता है वो अपने सिकार का सिकार करती है हमुमने लोग सिकार नहीं करते हैं क्योंकि आईरिस उन्हें कलब में ही फ्रेस बलड उपलबद करा देती है जोचरी अभी भी कलब पर नजर रखा हुआ है इदर सोफिया जाग कर रुम को देखने लगती है तब उसकी नजर एक चाकू पर जाती है जोचरी के पास यस और केडरस आते है यस जोचरी को कलब में आने का अमंत्रन देता है और वहां से केडरस को लेकर चला जाता है यह दोनों कलब में आते है एंटोनियो अपने वकिल वोल्टर से बात कर रहा है वो कहता है क्यों ना तुम पहले वाले कॉंट्रेक को बदल कर एक नया कॉंट्रेक बनाओ जिसमें यह कलब मेरे नाम पर हो यानि कि एंटोनियो यह को धोका देने वाला है जोचरी कलब में आता है वो आइरिस को कहता है मुझे यह ने बुलाया है आइरिस उसे यह के पास ले जाती है और फिर वहां से चली जाती है यह के साथ में ओल्ड लेड़ी भी है जो फ्यूचर बताती है खेर यहाँ पर जोचरी लेटरेस बलेट से एक अटेक भी करने वाला था पर क्यूंकि यस उससे कहीं ताकतवर है इसलिए वो जोचरी की बलेट उससे छिन लेता है और जोचरी बलेट के बीना एक सक्तिहिन वेंपायर है यहाँ पर यस जोचरी से एक डील करता है वो कहता है म तुम्हें आज रात की दावत देता हूँ, जिसमें तुम्हें एक खुब सुरत पतनी और आज की रात बिताने के लिए तुम्हें सुरक्षित इस्तान दूँगा, पर तुम्हें कल होते ही यहां से जाना होगा, और फिर तुम कभी वापस लोटकर यहां पर नहीं आओगे, इसके बदले में मैं तुमें सोफिया से मिलने दूँगा। जोचरी के पास आप कोई दूसरा विकल्प नहीं है। इसलिए वो येस की सारी बातों को मान लेता है। येस उसे उसकी मांद में लाता है। येस उसे अपनी पावर से घुटनों के बल ले आता है। वो कहता है तुमें मेरी अधिनता स्युकार करने ही होगी और एक कह कर उसका खुन पीने लगता है। आईरिस येस की मांद की तरफ आती है वो डूर पर नोक करती है। येस डूर ओपन करता है वो कहती है एंटोनियो और वॉल्टर हमें दुका देने वाले हैं। येस आईरिस को वोल्टर को लाने को कहता है सीन एंटोनियो पर आता है। एंटोनियो के पास येस आता है। येस के हाथों में लेटरस की ब्लेड है। एंटोनियो येस से माफी मांगने लगता है तभी वहाँ पर वोल्टर को लेकर आईरिस आती है। Walter इन दोनों के पास आता है YAS Antonio से कहता है तुमें पता है दोका देने की सजा क्या है वह एक कहकर वो ब्लेड वोल्टर में गुशा देता है और फिर उसके बाद YAS Antonio की गरदन ब्लेड से काट देता है Iris यह देख कर हैरान थी येस एंटोनियो की गर्दन उटा कर उसे आग में जला देता है येस आईरिस को इन दोनों की डेट बोडिस टिकाने लगाने को कहता है और एक कहकर वो वहाँ से चला जाता है सीन जोचरी पर आता है यही पर जोचरी बताता है कि उसे वेंपायर किसने बनाया वो बताता है कि सेरेना नाम की एक लड़की ने उसे वेंपायर बनाया वो एक मन मोहक लड़की थी जिसने मुझे सेड्यूस किया और फिर उसने मेरा खुन पिया हमें सोफिया दिखाई जाती है येस उसके पास आता है वो उससे करता है सोफिया तुमसे तुमारा दोस्त जोचरी मिलने आया है तो खुद को अच्छे से तियार करो वो सोफिया को लेकर जोचरी की मांद की तरफ आता है इधर जोचरी खुन पी रहा है तब उसकी मांद में येस और सोफिया आते है सोफिया जोचरी को ऐसा देख कर हेरान थी वो जोर से चिलाती है जोचरी उसे देख लेता है यस करता है मैंने अपना वादा पूरा किया और एक करकर यस जोचरी की मांद का डोर बंद कर देता है जोचरी एक बार फिर से रिग्रेट फिल करने लगता है अब वो इस मांद से बाहर आने की सोच रहा है पर मांद से बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं है यस सोफिया को अपने मांद में लाता है यस का जोचरी को लेकर एक प्लान है वो ये प्लान आईरिस को बताता है वो जोचरी की मांद की चाह भी आईरिस को देता है और उससे करता है जैसे ही दूपहर की रोशनी हो तुम जोचरी को उसकी मांद से बाहर लाकर जला देना यहाँ पर आईरिस को एक बात समझ में आ जाती है जैसे ही यह का इंट्रेस मुझे में से खतम हो जाएगा वो मुझे भी मार देगा सोफिया उसमें आती है उसकी नजर लेटरिस बलेट पर जाती है वो उस बलेट की ओर आती है अब सोफिया काफी कमजोर हो चुकी है वो लेटरिस बलेट के पास आ जाती है यहाँ मांद में आता है सोफिया उस पर लेटरिस बलेट से अटेक करती है पर यहाँ काफी ताकत वर है वो सोफिया को पकड़ कर बेट की ओर लाता है त्यूंकि वो एक वेंपायर बन चुकी थी, उसकी आखे खुलती है, तब उसके पास आईरिस आती है, यहाँ पर ये दोनों एक डिल करते हैं, डिल थी कि आईरिस जूचरी को सोफिया के पास ले जाएगी, पर उसे यस और उसके सातियों को मारना होगा, और दूसरी बात यह थी कि उसे सोफिया को लेकर यहाँ से जाना होगा हमेशा के लिए, इदर येस सोफिया का खुन पीकर उससे आख्री बार पुछता है, जीवन या फिर मृत्यू, आईरिस जूचरी को अपने साथ लाती है, वो उसे येस की मांद की और इसारा करती है, जूचरी येस की में जाने लगता है, कि तभी उसे दिमित्री आवाज लगाता है, वो दिमित्री के पास आता है, वो दिमित्री के पास आकर उसकी गर्दन मोर देता है, वो उसे मार देता है, फिर जोचरी येस की मांद में आता है, उसे सामने बलेट गिरी हुई मिलती है, वो बलेट उटा कर यस पर आटेक करता है पर यह सामले से बचने के लिए अपने हाथ को ढाल बनाता है जिससे उसका हाथ कट जाता है वो सोफिया को लेकर वहां से भागने लगता है यस केडरस कुन दोनों के पीछे जाने को कहता है केडरस इसा ही करती है यह दोनों भाग रहे है केडरस उनके पीछे है और केड्रस के पीछे येस है वो थोड़ा घायल है सोफिया और जोचरी ये दोनों एक जगह पर आते हैं ये जगह वही है जहाँ पर सोफिया को येस ने काटा था तबी केड्रस आकर सोफिया को पकड़ लेती है वहाँ पर येस भी आ जाता है वो सोफिया को अपने कबजे में लेता है और केडरस को येस पर आटे करने को कहता है येस और केडरस के बीच एक फाइट होती है खेरे फाइट ज्यादा लंबी नहीं चलती है और विचारी केडरस मारी जाती है ये देखकर मास्टर वहाँ से भागने लगता है दर्पोक मास्टर जोचरी ब्लेट लेकर उसके पीछे जाता है सूर्य उदे हो जाता है जो यस को जलाने लगता है तबी वहाँ पर जोचरी आकर ब्लेट से एक आकरी वार करता है जिससे यस नीचे गिर जाता है और राक बन जाता है जोचरी सोफिया के पास आता है ये दोनों एक जगह पर सूरज की रोशनी से चिप जाते हैं सोफिया और जोचरी को दिखाते हुए ये मूवी खतम हो जाती है अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, सेर और कमेंट करें और चेनल को भी सब्सक्राइब कर लीजियेगा तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में